आज हम आपको बता रहे हैं प्रसिद्ध एक्टर gaurav mukesh के बारे में। gaurav mukesh एक भारतीय टेलीविज़न एक्टर हैं, जिन्हें टीवी सीरियल सुहानी सी एक लड़की, इमली और ये रिश्ता क्या कहलाता है में उनके अभिनय के लिए जाना जाता है। gaurav mukesh Jain का जन्म 12 अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को मध्य प्रदेश के ग्वालियर में हुआ था। उनके पिता का नाम मुकेश जैन है। उन्होंने ग्वालियर के दिल्ली पब्लिक स्कूल से अपनी स्कूली शिक्षा पूरी की है। वे स्कूल के दिनों से ही एक एक्टर बनना चाहते थे। पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने मध्य प्रदेश में एक प्रसिद्ध रेडियो स्टेशन में रेडियो जॉकी के रूप में काम किया। रेडियो जॉकी के रूप में काम करने के दौरान वे अपने एक्टर बनने के सपने को भी पूरा करना चाहते थे। अपने पिता की अनुमति लेकर वे एक्टिंग में Career बनाने के लिए मुंबई चले गए। gaurav mukesh ने मुंबई में पाँच साल तक संघर्ष किया और टेलीविजन सीरियलों में केवल छोटी भूमिकाएं निभाईं। दो हज़ार नौ में उन्हें लोकप्रिय टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में एक नेगेटिव रोल में काम करने का मौका मिला, लेकिन इसके बावजूद उन्हें कोई बड़ी सफलता हासिल नहीं हुई। इसके बाद वे अपने बीमार पिता की देखभाल करने के लिए घर वापस आ गए, लेकिन उन्होंने एक्टर बनने के अपने सपने को नहीं छोड़ा। पिता के ठीक होने के बाद वे एक बार फिर मुंबई चले गए, जिसमें उनके परिवार ने उनका पूरा समर्थन दिया। इसके बाद उन्हें दो हज़ार चौदह में सबसे प्रचलित टीवी शो सुहानी सी एक लड़की में सहायक भूमिका निभाने का मौका मिला। उनके एक्टिंग में समर्पण को देखते हुए बाद में शो के निर्माताओं ने उन्हें मुख्य कलाकारों का हिस्सा बनाने का फैसला किया। इस शो में उनके साथ साहिल मेहता, राजश्री रानी और नेहा यादव भी मुख्य भूमिका में नजर आए। नवंबर दो हज़ार बीस में उन्होंने सीरियल सुहानी सी एक लड़की की मुख्य एक्ट्रेस राजश्री रानी से विवाह किया। वर्तमान में वे दो हज़ार बीस से स्टार प्लस की प्रसिद्ध टीवी सीरियल इमली में सुंदर की भूमिका में नजर आ रहे हैं। इस सीरियल में सुम्बुल तौकीर खान, Fahmaan Khan, गश्मीर महाजनी, मयूरी देशमुख और मनस्वी वशिष्ठ मुख्य भूमिका में दिखाई दिए हैं। इसमें उनकी पत्नी राजश्री रानी भी नजर आते हैं, जो सीरियल में उनकी पत्नी अर्पिता सिंह राठौर की भूमिका निभाती हैं। इस सीरियल में इमली और आर्यन की जोड़ी के साथ-साथ सुंदर और अर्पिता की इनकी जोड़ी को भी खूब पसंद किया जा रहा है। इसके अलावा उन्होंने दो हज़ार दस में अक्षय कुमार, अक्षय खन्ना और कैटरीना कैफ की फिल्म तीस मार खान में भी काम किया है।